दोस्तो क्या आप लोगों को 15,000 रुपे के अंदर एक अच्छा स्मार्ट टीवी बाई करना है जिसमें आपको टीवी में जो है मुवीज को देखने के साथ आसानी से जो ही इंटरनेट को चला सके गेम्स केल सके या फिर टीवी में आपको बाकि सब इस सभी स्पैसिफिकेशन भी अ अच्छे मिले तो दोस्तो आज मैं आप लोगों को इसी बजट में 5 से ही बेस्ट स्मार्ट टीवी बताऊंगा जो की आपको अच्छे स्पैसिफिकेशन और फीचर के साथ मिलेंगे सब इस smart tv को purchase करने का link आपको वीडियो के description में मिल जाएगा वहाँ से आप जो है कोई भी smart tv को buy कर सकते है तो दोस्तों इस वीडियो का आप योग जो है end तक देखते रहेगा तो चलिए दोस्तों वीडियो को बिना किसी देरी करते हैं वे शुरू करते है पाचवे नमबर पर आता है ifalcon company का ये वाला smart tv जो कि आपको 12,000 रुपे में मिलेगा इस smart tv में आपको जो है ultra slim design मिलता है जिसमें आपको 32 inch का hda plus grade का panel दिया गया है जो कि hdr10 के साथ आता है तीवी में आपको android oreo based operating system मिलते है वही आपको 1.5 GB का RAM दिया गया है और pre install कई सारे application भी मिलते है इस smart tv में आपको 16 watt के dolby digital speakers मिलते है connectivity की बात करूँ तो आपको इसमें 2 HDMI port, 1 USB port, Wi-Fi, Ethernet और Chromecast का option मिलता है फोर्थ नमबर पर आता है Mark Q company का ये वाला smart tv जो कि आपको 12,000 रुपे में मिलेगा इस smart tv में आपको slick design के साथ 32 inch का hda plus great वाला panel मिलता है टीवी में आपको dual core processor दिया गया है जो कि linux based operating system पे काम करता है इसमें आपको कई सारे pre install application भी दिये गये है टीवी में आपको 20 watt की 2 dolby digital speakers मिलते हैं जो कि काफी loud है connectivity की बात करूँ तो इस tv में आपको 3 HDMI port, 2 USB port, Wi-Fi, Ethernet और screen mirroring का option मिलता है तिसरे नबर पे आता है वी यू कंपनी का ये वाला smart tv जो कि आपको 12,500 रुपे में मिलेगा वी यू के इस smart tv में आपको जो है piano black design मिलता है जिसमें आपको 32 inch का hd a plus grade का panel दिया गया है टीवी में आपको linux based operating system मिलते है और pre install आपको कई सारे application दिये गये है इस smart tv में आपको 20 watt के जो है 2 dolby digital speakers मिलते है connectivity की बात करूँ तो इस tv में आपको 3 HDMI port, 2 USB port, Wi-Fi, Ethernet और screen mirroring का option मिलता है सेकेंड नमर पर आता है thompson company का b9 pro smart tv जो कि आपको 12,000 रुपे में मिलेगा इस smart tv में आपको 32 inch का hd a plus samson panel मिलता है आपको इसमें android based operating system दिये गये है जिसमें आपको pre install कई सारे application मिलते है thompson के smart tv में आपको 20 watt के 2 surrounding speakers मिलते है जो कि काफी loud है connectivity की बात करूँ तो इस tv में आपको 3 HDMI port, 2 USB port, Wi-Fi, Ethernet और mirror cast का feature मिलता है दोस्तो मेरे लिस्ट में first number पर आता है Xiaomi का Mi TV 4A pro जो कि आपको 13,000 रुपे में मिलेगा Mi TV 4A pro में आपको जो है slim design के साथ 32 inch का hd panel मिलता है TV में आपको quad core emlogic का processor दिया गया है जो कि android based operating system पे काम करता है जिसमें आपको जो है patch wall के साथ pre install कई सारे application मिलते है इस smart tv में आपको 20 watt के 2 DTS stereo speakers मिलते हैं जो कि काफी loud है connectivity की बात करूँ तो इस smart tv में आपको 3 HDMI port, 2 USB port, Bluetooth, Wi-Fi और Chromecast का feature मिलता है तो दोस्तो मेरी लिस्ट के बतायवे सभी 5 smart tv आपको कैसे लगे आपके रैप मुझे comment box में बता सकते है इन सभी smart tv को purchase करने का link आपको video के description में मिल जाएगा वहाँ से आप जोए एक एक क्लिक करके smart tv को bike कर सकते है तो दोस्तो आज का informational वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को like, share, comment करना ना भूले और ऐसे वीडियो के लिए आप हमारे channel AD Tech को subscribe भी कर सकते है Thank you for watching friends, मिलते अगले से interesting videos के साथ तब तक के लिए take care and bye bye friends